नमस्ते everyone, welcome back to my YouTube channel. यदि आप भी क्यूट की प्रिपरेशन कर रहे हैं, स्पेशली मैं बात कर रहा हूं informatics practices and computer science के डोमेन की, तो पिछले साल का जो क्वेश्चन पेपर है वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इन द सेंस क्यूट का जो पिछले साल सी एस एंड I P का क्वेश्चन पेपर था ईयर 2022 में, जो कि पहली बार हुआ था, यदि आप चाहते हैं उसे डाउनलोड करना तो जैसा आप अपनी स्क्रीन पे भी देख पा रहे होंगे, this is the question paper जो पिछले साल हुआ था। तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके रेफरेंस के लिए, आपकी प्रिपरेशन के लिए और पूरे क्वेश्चन पेपर के पैटर्न को अंडरस्टैंड करने के लिए, पूरे क्वेश्चन के टाइप को अंडरस्टैंड करने के लिए, कौन से टॉपिक से क्वेश्चन किस तरीके से आ रहे हैं, इस पूरी चीज़ को समझने के लिए ये क्वेश्चन पेपर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो यदि आप इसे डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसे आप मेरी वेबसाइट www.techtipnow.in पे आके डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे डाउनलोड करना है वो एक बार मैं आपको बता देता हूँ। आप अपने क्रोम पे जाके या अपने मोबाइल से आप टाइप करेंगे techtipnow.in, तो जैसे ही आप इस पे आएंगे ये पेज में आप I mean मेरी वेबसाइट के होम पेज में आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ आने के बाद आपको क्यूट का ये जो मेन्यू है इसमें जाना है। यहाँ से आप CUET PYQ Download पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे इसका जो वेब पेज ओपन होगा, यहाँ पे लिखा है CUET Computer Science Question Paper 2022। आप डायरेक्टली इसमें क्लिक करेंगे और आपको ये क्वेश्चन पेपर यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा। उसको आप यहाँ से मैक्सिमाइज करके आप इसे चाहें डाउनलोड कर सकते हैं। सो, जैसा मैंने आपसे कहा कि ये क्वेश्चन पेपर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है एंड I think आपको इस क्वेश्चन पेपर को फॉलो भी करना चाहिए, तो आप चाहें तो इसे यहाँ से आके डाउनलोड कर सकते हैं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपके साथ शेयर कर दिया है। साथ ही साथ क्यूट की प्रिपरेशन का जितना भी कॉन्सेप्ट का वीडियो ट्यूटोरियल है प्लस एमसीक्यू का जो ट्यूटोरियल्स हैं उसके भी लिंक आपको मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। साथ ही साथ वेबसाइट में इसका पूरा कंटेंट आपको अवेलेबल हो जाएगा। जैसे मैंने बोला मेरी वेबसाइट है www.techtipnow.in, यहाँ पर भी आके विजिट कर सकते हैं। रही बात इस क्वेश्चन पेपर के सॉल्यूशन की, तो आज इस पर्टिकुलर वीडियो के बाद में कल तक आपको इस क्वेश्चन पेपर का सॉल्यूशन भी मेरे चैनल पे अवेलेबल हो जाएगा। तो stay tuned with my channel. Thank you for watching this video. Bye bye and take care.